धरती ने अंगड़ाई क्या ली और हम बोल उठे कि ये क्या था। जब जाना तब होश उड़ गए और जब पहचाना तब पता चला कि ये तो भूचाल था। नमस्कार, मैं हितांश। भूकंप पर इस विशेष कार्यक्रम में आज हम जानेंगे कि भूकंप की वजह से धरती के ऊपरी सतह पर तो कई जिंदगियां बिखर जाती है, लेकिन धरती के नीचे की सतह पर हिलचाल की वजह से बहुत कुछ बदलता है। आखिर ये बदलता क्या है, उसके पीछे का विज्ञान क्या है, हम जानेंगे आज के इस विशेष कार्यक्रम भूकंप का ज्ञान-विज्ञान। 26 जनवरी 2001 के दिन हवा में तिरंगा लहरा रहा था, लेकिन Gujarat में भूकंप आने के बाद Kutchh की गलियां लाल रंग से सराबो हो चुकी थी। भूकंप ने कई जिंदगियां बदल दी, सिर्फ जिंदगियां ही नहीं पूरा भूगोल भी बदल दिया। मानो Kutchh के इतिहास के पन्ने दर्ज हो रहे थे। 20 साल पहले 26 जनवरी के दिन ही Gujarat के Kutchh में कुदरत का कहर टूटा था। Gujarat उस दिन को कभी नहीं भूल पाएगा। 7 से अधिक की तीव्रता के भूकंप ने Kutchh के भूत, भविष्य और वर्तमान को बदल दिया।
और 2001 का जो भयंकर भूकंप था, इसमें करीबन 20,000 लोग Gujarat में मर गए। लेकिन हमने क्या-क्या सीखा, 20,000 लोग मरने, मर गए। हमने आज तक 20 साल के अंदर जो Kutchh, अ, नीचे से ऊपर उठा है, ज़ीरो से ऊपर आया है, वो मार्वलस है।
Kutchh की धरती ने सदियों से ऐसे भयावह भूकंप झेले हैं और इन्हीं भूकंपों ने आज के Kutchh के नक्शे को तराशा है।
जो Gujarat जो है वो वहाँ पर it is a tri junction of three rifts. एक Kutchh रिफ्ट है, एक कैम्बे रिफ्ट है और एक नर्मदा रिफ्ट है। तो जो Kutchh जो है वो एक रिफ्ट के रूप में है। रिफ्ट का मतलब ये होता है कि आपको दोनों साइड से उसके फॉल्ट्स हैं और उसके बीच में सेडिमेंट्स आपके डिपॉजिट हुए हैं। तो ये हमारा ये रिफ्ट है और इस रिफ्ट में बहुत सारे नंबर ऑफ मेजर फॉल्ट्स हैं। उस फॉल्ट्स में जो प्लेट्स की मूवमेंट होती है वो फॉल्ट्स में एनर्जी स्टोर होती है और जब भी वो एनर्जी जो है रॉक की स्ट्रेंथ से समझो कि ज़्यादा हो जाती है तो रॉक्स ब्रेक होती है। वो ब्रेक कहाँ पर होंगी? जहाँ पर फॉल्ट्स होंगे और वो ब्रेकेज की वजह से बड़े-बड़े भूकंप आते हैं। तो Kutchh में बड़े भूकंप इसलिए आते हैं कि वहाँ पर फॉल्ट लाइंस काफ़ी बड़ी-बड़ी हैं, इसलिए वहाँ पर बड़े भूकंप आते हैं।
Kutchh भूमि ये ज़मीन के बहुत नीचे से, जो समंदर का जो तल होता है, वहाँ से धीरे-धीरे ऊपर उठ के आ गई है और एक कछुआ जैसा ढाल जैसा एक बड़ा भूमि भाग बनाया है। तो ये बताता है कि यहाँ एक नहीं, दो नहीं, हजारों भूकंप पिछले 150 मिलियन साल में आए, मतलब 15 करोड़ साल में आए हैं।
Kutchh के इन भूकंपों ने हमें धरती की भाषा सिखाई। इसी भाषा को समझकर हम Kutchh की धरती में दफन अनगिनत रहस्यों को सुलझा पाए हैं।
भूकंप का ये डरावना वाकया पहला था, लेकिन उस जैसी कई आपदाएं धरती को, Kutchh को कई हजारों लाखों सालों से तराश रही है और उसी तराशने की वजह से आज हम अपने आसपास पहाड़, रेगिस्तान या मैदान देख सकते हैं। आप इस बात को बिल्कुल हल्के में मत लीजिए, ये हिमालय भी उसी तरह बना है। ऊपर से शांत दिखती हमारी धरती के भीतर हमेशा उथल-पुथल मची रहती है। गहराइयों में प्लेटें आपस में टकराती रहती है। इनकी वजह से भूकंप आते हैं। Kutchh का इतिहास ऐसे कई भूकंपों का साक्षी रहा है।
आज से करीबन 200 साल पहले भी Kutchh में एक ऐसा भयावह भूकंप आया जो 19वीं सदी का सबसे भयानक इंट्राप्लेट भूकंप था, जो अल्लाह बंद के नाम से इतिहास में जाना जाता है। 16 जून 1819 को यह भूकंप आया था। शाम को Kutchh के ग्रेट रण ऑफ में Kutchh में छः बजकर पिस्तालीस मिनट में यह भूकंप आया, जिसने पूरा एक अल्लाह बंद खड़ा कर दिया, जिसकी लेंथ थी 90 किलोमीटर। 90 किलोमीटर लंबा, 16 किलोमीटर विथ में और 6 मीटर हाइट का ये बंद Kutchh के रण में खड़ा हो गया, जिसने न मात्र एक भूकंप के तौर पे अपना दस्तावेज रूपी इतिहास में दर्ज किया, लेकिन Kutchh को बहुत बड़ा नुकसान किया। खास बात की जाए तो लखपत का जो बंदर था वो पूरी तरह से तहस नहस हो गया। लखपत में पहले पाकिस्तान की नरा चैनल से एक मीठा पानी का पूरा एक चैनल का रूट आता था, जो अल्लाह बंद खड़ा होने की वजह से बंद हो गया।
कौन सी जगह है वो अगर देखना है तो हमारा ग्रेट रन ऑफ जो Kutchh है, जिसमें ऊपर सिंधु रिवर है, उस टाइम पाकिस्तान और इंडिया अलग नहीं था, सिंधु का इलाका है, पाकिस्तान का इलाका है जो हमारा ही था। उस सिंधु रिवर का एक छोटा सा चैनल जिसको हम नरा चैनल बोलते हैं, और नरा चैनल बिल्कुल रण के बीच से गुजरती हुई वो कोरी क्रिक में जाती थी। ये कोरी क्रिक में, वो कोरी उस टाइम रिवर कहलाती थी। लखपत उसके किनारे पर बैठा था और उस रिवर में यहाँ से शिप आते थे लखपत तक, लखपत से सिंदरी फोर्ट तक, और यहाँ से अंदर 40 किलोमीटर बदीन पोर्ट पाकिस्तान में, वहाँ तक शिप जाती थी। हमारा नेविगेशन सिस्टम था। एक भूकंप ने ये बड़ी एक रीज 90 किलोमीटर बना दी, जिससे ये नरा चैनल, सिंधु की नरा चैनल जो फ्रेश वाटर देती थी, वो यहाँ से नीचे उतर के आ, कोरी क्रिक में जाती थी, जहाँ अच्छे पैडी फील्ड था, वहाँ राइस का आ, आ, फसल लेते थे हम, जो एक ही रात में बंद हो गया और इसलिए ये इसको अल्लाह बंद बोला गया। इसके बाद 1956 में Earthquake आया, जिसको अंजार Earthquake बोलते हैं। वो छोटा था। 1819 का Earthquake 7.9 मैग्नीट्यूड Earthquake था। 1956 का Earthquake है जो 5.6.5 मैग्नीट्यूड का Earthquake था। Kutchh का भूकंप इसलिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि वो इंट्रा प्लेट है, प्लेट के बीच में आना वाला Earthquake है जो 100, 200, 400 साल में एक बार बड़ा आता है। प्लेट बाउंड्री Earthquake जो हमारा अंडमान सुमात्रा Earthquake आया, उसको हम प्लेट बाउंड्री Earthquake बोलते हैं, वो हर साल बड़े बड़े झटके आते हैं, छः सात मैग्नीट्यूड के। इसलिए इस दो हज़ार एक का Earthquake का महत्व साइंटिस्ट में भी इतना ज़्यादा है।
इस भूकंप के कारण Kutchh की धरती में कैसे परिवर्तन हुए, ये Kutchh के भूविज्ञानी हमें बता रहे हैं।
Kutchh का ये रण है वो बेसिकली शब्द आया अरीना से। अरीना ये संस्कृत वर्ड है, अर, अरण्य से अरीना और वहाँ से रण शब्द आया। रण ये कोई मरुस्थल नहीं है। मरुस्थल हम जहाँ सैंड मूव करता है एक जगह से दूसरी जगह, जबकि यहाँ का जो रण है वो आ, उसको वेस्टलैंड बोलते हैं। उसका अगर संस्कृत का अर्थ देखा जाए तो उसको अरीना का मतलब है कि वेस्टलैंड। तो हमने पिछले पंद्रह साल में इस रण के अंदर जब अध्ययन किया तब हम इसके अंदर छेद करते थे, दस मीटर, पचास मीटर, सौ मीटर तक हम जाके आए। तब हमको जो परतें मिली इससे हमको वहाँ कौन सा कौन सा एनवायरनमेंट रहा था, इनकी पूरी हमको हिस्ट्री मिलती है। ये सब इलाका पानी के अंदर था और जब ये इलाका पानी यहाँ से दूर चला गया, इसका मतलब कि पानी का रिग्रेशन हो गया और ऊपर से नदियाँ आई, तो ऊपर से नदियाँ आने का भी यहाँ काल हमने निश्चित किया है कि जबकि बारह हज़ार साल से आठ हज़ार साल का जो टाइम है जिसके अंदर यहाँ बहुत बड़ी हिमालय की नदियाँ बहती थी, जिसको हम वैदिक सरस्वती भी बोलते हैं। तो सरस्वती का स्रोत भी आज के दिन हमको यहाँ पंक्चर करते हैं जब रण को, तो नीचे 200 मीटर नीचे से हमको स्वीट वाटर मिलता है। पूरी Kutchh की प्लेट वो हर साल कुछ सेंटीमीटर तक ऊपर उठ रही है, इसका अपलिफ्टमेंट आज भी चालू है और इसकी वजह से ही रण का जो एरिया है जो पहले शैलो सी था वो आज फ्लैट बैरन बैरन लैंड बन गया है।
इस तरह भूकंप भी एक शिक्षक की तरह है जिसकी गोद में प्रलय और निर्माण खेलते हैं। भूचाल आता है तो अक्सर लोग कहते हैं कि धरती माँ कोपित है, हम पे गुस्सा है, लेकिन क्या हमने कभी सोचा है कि धरती को गुस्सा आखिर क्यों आता है? धरती का गुस्सा एक तरह से ऊर्जा का भयानक विस्फोट है। इतनी तिलस्मी ऊर्जा न जाने धरती की सदियों से अनकही बातों को सतह पे ला देती है।
एक अभी जो नया जो हम करते हैं डिजिटल डाटा से जो हम बताते हैं उसको मूवमेंट मैग्नीट्यूड कहते हैं। वो डिपेंड करता है कि Earthquake की एनर्जी कितनी रिलीज हुई उसके ऊपर डिपेंड करता है, तो उसमें कोई सैचुरेशन नहीं है। तो वो भूकंप मापने का बिल्कुल एक जैसे कहते हैं सटीक तरीका है। सुमात्रा में 2004 में Earthquake आया था, तो उसका अगर आप बात करें तो मूवमेंट मैग्नीट्यूड उसका नौ नाइन पॉइंट थ्री था। फिर अगर हम 2011 में टोहोकू में Earthquake आया था जापान में, जो सुनामी भी बहुत बड़ी आई थी, उसका मैग्नीट्यूड 9.1 था। और जो अब तक का जो सबसे बड़ा Earthquake आया है अब ये हिस्ट्री में, वो चिली Earthquake आया है 1960 में, जिसकी तीव्रता 9.6 थी। अगर हम भुज की बात करें तो भुज में जो 2001 में Earthquake आया था उसकी तीव्रता लगभग सात पॉइंट छः थी।
एक मैग्नीट्यूड से दूसरा मैग्नीट्यूड, उनके बीच में एक पॉइंट का अंतर है, लेकिन जियोलॉजिकली उस भूमि से जहाँ से रप्चर होता है वहाँ से जब ऊर्जा बाहर निकलती है वो थर्टी टाइम्स ज़्यादा निकलती है। तो एक से दो, दो से तीन, सबके बीच में थर्टी टाइम्स एनर्जी रिलीज होती है।
भूकंप न केवल जमीन लेकिन समंदर को भी अपनी उंगलियों पे नचाता है। समंदर के इस तांडव को हम सुनामी के नाम से जानते हैं।
सुनामी और भूकंप ये दोनों बेसिकली एक ही चीज़ है, लेकिन भूकंप हम भूमि के ऊपर बैठते हैं, कॉन्टिनेंट के ऊपर बैठे हैं, तब जब ज़मीन का हिलचाल होता है और फॉल्टिंग होता है तब उसको हम भूकंप बोलते हैं, क्योंकि उसका जो वेव है वो ज़मीन के सरफेस के ऊपर हार्ड रॉक के अंदर या तो सॉफ्ट रॉक के अंदर ये वेव घूमता है। बट जब समंदर के नीचे, पानी के नीचे भी एक प्रकार की प्लेट है, उस प्लेट में जब जब हिलचाल होती है और फॉल्टिंग होता है तब पानी के नीचे, पानी दो, दो किलोमीटर होता है, कहीं चार किलोमीटर, चार से पाँच किलोमीटर तक का भी पानी का कॉलम होता है। इसके नीचे जब भूकंप आता है, मतलब उसको बोलते हैं ओशनिक प्लेट के अंदर भूकंप आता है, तब वो ऊपर पानी का जो कॉलम है, वॉल्यूम है, वो वॉल्यूम को हिला देता है और वो एक मीटर से दो मीटर तक ऊपर उठा देता है। और इसके बाद समंदर के अंदर एक बड़ी लहर होती है और ये लहर सिर्फ एक मीटर का एम्पलीट्यूड होता है, लेकिन उसका जो फोर्स होता है वो जेट प्लेन का फोर्स होता है। नब्बे किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से वो वेव ट्रैवल करता है और वह ट्रैवल करके जहाँ किनारा है वहाँ जाके वो कोलाइड होता है, तब ये सुनामी आती है, ऐसा बोलते हैं। बेसिकली सुनामी इसका मतलब है सबमराइन Earthquake.
ऐसा नहीं है कि एक बार बड़ा भूकंप आने के बाद दूसरा नहीं आता, लेकिन ये कालखंड एक मनुष्य की औसत उम्र से ज्यादा होता है।
Kutchh में एक बड़ा भूकंप अठारह सौ उन्नीस में आया, इसके बाद का भूकंप हमको 2001 में हमने नोट किया। लेकिन ऐसा ज़रूरी हमेशा नहीं है Kutchh जैसे इलाके में कि दो भूकंप 200 साल ये कंफर्म है कि 200 साल के बाद ही आएगा। इसका अंतर 800 साल भी हो सकता है। जहाँ 2001 का भूकंप आया वहाँ हमने सेडिमेंट या तो मिट्टी का अभ्यास करके हमने देखा कि इससे पहले वाला जो भूकंप था, जहाँ 2001 का भूकंप आया, साउथ वागड़ फॉल्ट बोलते हैं हम, या तो साउथ वागड़ फॉल्ट और Kutchh मेनलैंड फॉल्ट का जहाँ दोनों का मिलाप होता है, वो एक बहुत ही बड़ा जंक्शन है और वहाँ बड़ा रप्चर हुआ। तो उस जगह पहले कौन कितने, कितने साल पहले आया था, जो हमने नोट किया 4000 साल पहले। लेकिन अल्लाहबंद का जो भूकंप 200 साल पहले आया, उसका पॉइंट ही अलग है, उसका एपिसेंटर ही अलग है, उसका हाइपोसेंटर अलग है। तो वहाँ का Earthquake वो 200 नहीं 400 साल भी हो सकता है। तो ऐसा कोई आ, हम पैटर्न नहीं बना सकते कि दो Earthquake के बाद आ, बीच में इतना ही समय होता है, रिकरेंस पीरियड।
तो अब तक आपके मन में भूकंप को लेकर उठ रहे कई प्रश्नों के उत्तर मिल चुके होंगे, लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। ये भूकंप ने हमारे सामने कई सवाल खड़े किए हैं। अब हमें देखना ये है कि इंसानी मौत भूकंप की वजह से होती है या फिर उन मकानों की वजह से जो उस भूकंप के सामने अपने आप को खड़ा नहीं रख पाते। Gujarat में Kutchh से अहमदाबाद 400 किलोमीटर की दूरी पर है और राजकोट 250 किलोमीटर पर। फिर भी अहमदाबाद में भूकंप का असर ज्यादा क्यों हुआ?
इसको हम कहते हैं कि local site effect. Local site effect मतलब कोई भी Earthquake, जैसे Kutchh में कोई Earthquake आया तो अगर हम कह रहे हैं कि अहमदाबाद में नुकसान क्यों हुआ, बाकी जगह पे नुकसान क्यों नहीं हुआ, क्योंकि इसके बहुत सारे एक लोकल साइड इफेक्ट होता है। इसमें ये होता है कि अगर आपका कोई भी शहर या कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर, कोई मकान, बिल्डिंग अगर हार्ड रॉक के ऊपर होता है तो जनरली उसका इफेक्ट कम होता है। अगर वो सॉफ्ट सॉइल के ऊपर है, जैसे ये कोई भी नदी के किनारे जो सॉइल डिपॉजिट होते हैं वो सॉफ्ट सॉइल होते हैं, उसमें कंपैक्टनेस कम होती है। इस वजह से क्या होती है, ये भूकंप की जो तरंगें आ रही हैं उसको एम्पलीफाई करता है, मतलब जितनी तरंगें आ रही हैं उसको कभी-कभी 2 टाइम्स कभी 3 टाइम्स एम्पलीफाई करता है। तो उससे क्या होता है, जो आउटपुट सरफेस पे जो आपको वेव मिलेगी वो एम्पलीफाई मिलेगी। इससे क्या होता है कि अगर वो एम्पलीफिकेशन की जो फ्रीक्वेंसी, जो आपकी जो तरंगें आ रही हैं उसकी फ्रीक्वेंसी और बिल्डिंग की फ्रीक्वेंसी मैच करती है तो रेजोनेंस होता है, इससे डैमेज और बढ़ जाती है। तो इसलिए जो वहाँ की मिट्टी कैसी है और वहाँ का रीजन कैसा है, वह सख्त है, जैसे रॉक के ऊपर है या सॉइल के ऊपर है, वो, वो काफ़ी डिपेंड करता है कि वहाँ पे डैमेज कितना होगा। क्योंकि राजकोट शहर की अगर हम बात करें तो राजकोट एक डक्कन ट्रैप के ऊपर है। डक्कन ट्रैप से काफ़ी हार्ड रॉक्स होती है और जो, ज-, वो सीधा जो पूरा शहर है वो रॉक के ऊपर बसा हुआ है। और अहमदाबाद की बात करें तो ये पूरा एलुवियम मिट्टी के ऊपर है जिसकी थिकनेस लगभग 400 मीटर है। तो 400 मीटर थिक है, तो इसमें कोई भी तरंगें आएंगी भूकंप की तो लोकल साइड की इफेक्ट से वो एम्पलीफाई होती है। तो इस वजह से यहाँ पर नुकसान ज़्यादा हुआ और राजकोट में कम हुआ।
कैम्बे रिफ्ट एक बेसिन है और इस बेसिन का एक्सटेंशन जो है उत्तर दक्षिण की तरफ है, मतलब कि नॉर्थ साउथ ट्रेंड है उसका, और ये मेनलैंड Gujarat में है। और कैम्बे रिफ्ट एज सच अभी भूगर्भ में है और इसके ऊपर जो है वो एलुवियल सेडिमेंट्स वगैरह उसके नीचे दबी हुई है। और उसके उस ये ऊपर के जो सेडिमेंट है करीब 300-400 मीटर का एक कवर है और उसके नीचे फिर टर्शरी के रॉक्स मिलते हैं जिनमें पेट्रोलियम वगैरह मिलता है एक्चुअली। और रिफ्ट बेसिन कहें तो एक ऐसा बेसिन है जिसके दोनों तरफ जो है फॉल्ट्स होते हैं एक्चुअली। तो कैम्बे बेसिन में जो एक फॉल्ट है वो वेस्ट की तरफ है, एक फॉल्ट है ईस्ट की तरफ है, बीच का ब्लॉक जो है नीचे सबसाइड हुआ है या डाउन गया है। तो उसमें ये सब सेडिमेंट्स और ये सब जो अवसाद हैं वो जमा हुए हैं। तो अब ये फॉल्ट लाइंस दो हैं और इसके अलावा और भी हैं कैम्बे बेसिन के अंदर जो कि नोन है और हम लोग जानते हैं। और इसमें जो ये कॉम्प्लिकेशन जो इंट्रोड्यूस होता है यहाँ पर वो नर्मदा सोन फॉल्ट का इंट्रोड्यूस होता है जो अलोंग नर्मदा चलता है एक्चुअली। और ये बहुत लंबा फॉल्ट है, सेंट्रल इंडिया से इधर वेस्ट इंडिया तक आता है। और नर्मदा सोन फॉल्ट नोन है कि एक मॉडरेट मैग्नीट्यूड अर्थक्वेक्स आते रहे हैं एक्चुअली और जो डॉक्यूमेंट किए गए हैं। तो वो एक फॉल्ट है जो एक्टिव है, बट कोई मेजर Earthquake नर्मदा सोन फॉल्ट में नहीं मिला है अभी। किसी साइंटिस्ट ने भी, कोई साइंटिफिक स्टडी में भी इस तरह का एविडेंस नहीं मिला है कि कोई बहुत बड़ा Earthquake इसमें आया हो। लेकिन फॉल्ट एक्टिव है और मॉडरेट Earthquake जो है एक्सपेक्टेड है, मतलब तीन, चार या पाँच का Earthquake आए हैं और शायद आएंगे भी फ्यूचर में भी। इसमें ये वेरिएबल भी हो सकता है क्योंकि वेरिएबिलिटी जो है नुकसान की वो देखी गई है कि अहमदाबाद में थोड़ा सा ज़्यादा हुआ था, वो थोड़ा सा Kutchh से ज़्यादा नज़दीक है, सूरत थोड़ा ज़्यादा दूर है तो थोड़ा कम हुआ था, और बड़ौदा चूँकि कैम्बे बेसिन के बाहर की तरफ लोकेट होता है वो, तो इसलिए शायद वो वहाँ ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ।
शहरों की भौगोलिक स्थिति और उस पर किए गए निर्माण कार्यों की गुणवत्ता उसकी भूकंप प्रतिरोधिता तय करती है।
भूकंप अवरोधिक जो बिल्डिंग है उसका शुरुआत जो है सॉइल इन्वेस्टिगेशन से होता है कि आप जो सॉइल है, ज़मीन जो है वो कैसी है, उसका प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करवाएं और वो इन्वेस्टिगेशन के हिसाब से डिज़ाइन तैयार होती है। दूसरा चीज़ ये है कि जो डिज़ाइन जो बनती है तो उसमें धरतीकंप या भूकंप के अनुरूप कुछ क्राइटेरिया है। इंडियन स्टैंडर्ड कोड्स जो है, स्ट्रक्चरल कोड्स जो है, Earthquake के कोड्स अवेलेबल है, तो ये कोड के इन अनुसार डिज़ाइन होता है।
जो शहर सीस्मिक जोन फोर में आते हो उन शहरों में स्काई स्क्रैपर बनना खतरों से कम नहीं।
स्काई स्क्रैपर्स और टॉल बिल्डिंग्स का के लिए मुझे बहुत प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है, क्योंकि वो बिल्डिंग्स इतने बड़े हाई टेक होते हैं कि उसमें सामान्य तरह से लोग जो है वो उनकी डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन में ज़्यादा कॉन्शियस होते हैं। हमारे जो ज़्यादातर प्रॉब्लम हुए because कि हम लोग ने टेकन फॉर ग्रांटेड ले लिया कि ये बिल्डिंग तो पाँच स्टोरी का है, इसमें क्या देखने का, जबकि टॉल बिल्डिंग्स जो है उसके अंदर Earthquake की जगह पे विंड लोड जो है वो प्रभावी होता है। तो हमने देखा था कि कुछ बिल्डिंग खड़े रहे और कुछ बिल्डिंग गिर गए, जबकि हम लोग सेम एरिया में थे, सेम Earthquake का हमारा प्रभाव था, फिर भी कुछ बिल्डिंग टिक गए और कुछ बिल्डिंग नहीं टिके। तो इसमें एब्सोल्युटली कहीं पे डिज़ाइन का कोई कमी होगा या फिर उनका एग्जीक्यूशन में कोई कमी रह गया होगा, इसकी वजह से ये होता है।
ऐसी गगनचुंबी इमारतों की सुरक्षा के लिए सरकार जमीन के घनत्व का गहन अध्ययन करती है।
हम लोग जो है इसरो के साथ एक अंडरस्टैंडिंग किए, आप ऐसे करो, हमको जो है आप एरिया का डेंसिटी, कंस्ट्रक्शन डेंसिटी कितना होता है एवरी मंथ हमको दिया करो, क्योंकि सैटेलाइट घूमता है, तो आप दिया करो। So they started giving it just by a simple way, collect scientifically data and analyze them, that is to prevent irregularities in the field.
इस तरह परंपरागत विज्ञान और आधुनिक तकनीक के संगम से हम इमारतों और इंसानों को और सुरक्षित रख सकते हैं। भूकंप का विज्ञान कई मायनों में आधुनिक हो चुका है और अब हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि भूकंप क्यों क्यों आते हैं, किस वजह से आते हैं और किस प्रकार के आते हैं। आइए देखते हैं भूकंप के और नए पहलू क्या है। दुनिया भर के भूकंप केंद्र हर साल करीब बीस हजार भूकंप के झटके दर्ज करते हैं, लेकिन ऐसा माना जाता है कि धरती पर हर साल लाखों भूकंप के झटके आते हैं। कई बार बारिश के मौसम के बाद भी भूकंप के झटके बढ़ जाते हैं।
अगर हम सिंपल भाषा में बात करें तो समझो एक गिलास में हमने पानी भरा हुआ है, ठीक है, हम उसमें पानी डालते जा रहे हैं, पानी डालते जा रहे हैं, जैसे ही गिलास फुल हो जाएगा पानी गिरना शुरू हो जाएगा। तो मीन्स वो जितनी उसमें स्टोरेज थी वो ख़त्म होगी और वो रिलीज़ होगी एनर्जी। तो भूकंप को भी हम वैसे देखें कि जब जब पूरी एनर्जी, जब उसमें पानी गिरना शुरू हुआ, that means कि वो भूकंप मतलब पूरी एनर्जी स्टोर होगी, वो भूकंप के माध्यम से वो एनर्जी रिलीज रिलीज होगी। अब आप दोबारा उसमें पानी भरोगे तो वो टाइम लगेगा। अब ये पानी भरने का जो एनर्जी इनपुट का जो काम है वो अगर आपका रीजन जो भी क्षेत्र है वो इंटरप्लेट रीजन में है तो वहाँ पानी जल्दी भरेगा और गिलास जल्दी भरेगा, मतलब जल्दी एनर्जी बड़ा Earthquake आएगा। यहाँ पर क्या होता है कि आप अगर इधर की बात करें, इंटर इंटरप्लेट रीजन की बात करें, जैसे लातूर की बात करें, यहाँ पर क्या है कि जो पानी भरते हैं या एनर्जी स्टोर होती है वो धीरे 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 होती है, तो इसलिए बड़ा भूकंप आने में कई सौ साल लग जाएंगे। तो हम पिछले पंद्रह साल से लगभग हमने रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो अब सौराष्ट्र की बात करें तो यहाँ पर जो Earthquake एक्टिविटी है बहुत ही जिसे कहते हैं यूनिक है। यूनिक सेंस ये है कि जब भी बहुत ज़्यादा बारिश होती है देखा गया है पिछले पंद्रह साल में जब भी कोई बहुत ज़्यादा बारिश होती है उसके एक दो महीने के बाद यहाँ पर Earthquake एक्टिविटी शुरू होती है, जिसमें बहुत सारे भूकंप आते हैं, मतलब हंड्रेड्स की तादाद में भूकंप आते हैं, छोटे-छोटे, और मैग्नीट्यूड जिन, जिनका मैग्नीट्यूड एक और दो के बीच में रहता है। कुछ Earthquake आते हैं जिनका मैग्नीट्यूड तीन से ज़्यादा भी रहता है, और दो तीन बार ऐसा हुआ है कि जिसका मैग्नीट्यूड दो बार ऐसा हुआ है कि जिसका मैग्नीट्यूड पाँच से ज़्यादा था, मीन्स फाइव पॉइंट वन था एक बार दो हज़ार सात में, और दो हज़ार ग्यारह में फाइव मैग्नीट्यूड था। बाकी सब भूकंप छोटे-छोटे, और दो तीन ये एक्टिविटी जो है दो तीन महीने तक चलती है और दो तीन महीने के बाद ये एक्टिविटी कम हो जाती है।
ये तो हुई पानी के दबाव से आने वाले भूकंप यानी हाइड्रोसिस्मोसिटी की बात, लेकिन ऐसे कौन से क्षेत्र है जहां भूकंप आने की संभावना बढ़ जाती है?
पिछले 10 साल में हमने जो भूकंप का अभ्यास किया, फॉल्ट लाइन का अभ्यास किया, इससे हमने तीन बड़ी-बड़ी फॉल्ट लाइन आइडेंटिफाई की है, जिसके आसपास करीब 25 किलोमीटर तक हम बड़ी बड़े बड़ा बड़ा बिल्डिंग्स या तो बड़ी ऐसी इंडस्ट्री न बनाए जबकि उस इंडस्ट्री से पब्लिक को नुकसान हो जाए जब वो टूट जाए, जब वो उसका उसमें कोलैप्स हो जाए, कहीं कहीं केमिकल्स स्पिल हो जाए। तो ये भूकंप के वैज्ञानिकों का ये सबसे बड़ा योगदान हो सकता है कि जब टाउन प्लानिंग में इसको स्थान दिया जाए। जितने टाउन प्लानिंग और सिटी प्लानिंग और स्टेट का प्लानिंग करते हैं, उसमें Kutchh जैसे इलाके में, Gujarat जैसे इलाके में उनकी बॉडी में जियोलॉजिस्ट और Earthquake साइंटिस्ट को अगर रखा जाए तो वो बोल सकेगा कि यहाँ कितना डेवलपमेंट कैसा करना वो मुमकिन है।
भूकंप अगर ज्यादा तीव्रता का हो तो किसी भी क्षेत्र के साथ सबसे जरूरी ऐसा संवाद तोड़ देता है। इंसान हमेशा अपनी गलतियों से कुछ न कुछ सीखता जरूर है। हमने भी अपनी गलतियों से कुछ न कुछ सीखा है और सिर्फ सीखा ही नहीं, उसे जमीन पर भी उतार कर उसे मूर्त स्वरूप दिया है। आज 20 साल के बाद हम उस मुकाम पर खड़े हैं जहां से हमने अपनी गलतियों से सीख ली है।
Earthquake के बाद Gujarat के सारे कंस्ट्रक्शन के रूल हैं, निर्माण के नियम हैं, उसमें पूरा परिवर्तन किया गया और आज Gujarat में जो भी निर्माण कार्य 20 साल में हुआ है उसमें सेस्मिक जोन 3, 4, 5 के हिसाब से जो भी काम करना है वो हर बिल्डिंग में होता है। Kutchh में 80% बिल्डिंग अच्छे थे या कुछ वीक थे, वो गिर पड़े और अहमदाबाद में 20% बिल्डिंग गिर पड़े, मगर हर बिल्डिंग में कोई ना कोई कमी थी, निर्माण की कमी थी। वो हम लोग आज उसका कुछ ढूंढ, हल ढूंढे हैं तो वो बड़ी बात है। डिजास्टर के बाद, महाभूकंप के बाद हर गांव में इसके बारे में जागृति लाके कहा गया है कि रेस्क्यू की प्राथमिक जवाबदारी पहले कम्युनिटी पर है, लोकल कम्युनिटी को पहले रिस्पॉन्ड करना है। तो आज आप देखेंगे तो हर पंचायत में कहाँ जहाँ पानी आता है वहाँ बोट होती है, रस्सी होती है, ये काटने के साधन होते हैं और ट्रेन लोग हैं और काफ़ी ट्रेनिंग दी। मगर हमारा देश बहुत बड़ा है, विशाल है, आबादी ज़्यादा है, इसलिए हमें कम से कम हर 250 लोगों के लिए एक ट्रेन डिजास्टर मैनेजमेंट वर्कर चाहिए। ये प्रमाणित रूप से हम नहीं कर पा रहे हैं।
भूकंप से पहले, भूकंप के समय और भूकंप के बाद के लिए हम नुकसान को कम करने के लिए क्या कदम उठाते हैं, इसमें सहयोग देती है आज की उन्नत तकनीक।
ऐसी है कि जब भी भूकंप की उत्पत्ति होती है तो वो तरंगों के वेव, वेव्स की फॉर्म में वो एनर्जी ट्रांसमिट होती है। तो वो उसको रिकॉर्ड करने के लिए हमारे पास डिफरेंट सेंसर्स रहते हैं जिसको हम साइस्मोमीटर्स कहते हैं। वो साइस्मोमीटर हम ग्राउंड में लगाते हैं। जो सबसे आइडियल है कि आपको रॉक के ऊपर ऐसे रखना होता है सेंसर। कोई भी अगर भूकंप आया है उसकी तरंगें आ रही है तो वो जनरली रिकॉर्ड करता है। तो हम जो डिफरेंट साइट्स जहाँ पर भी Earthquake प्रोन एरियाज़ हैं उनमें अलग अलग लोकेशंस पे हम Earthquake के सेंसर्स रखते हैं। जनरली जब जब भी कोई धरती जो है अगर कोई तरंगें नहीं आ रही हैं तो ये जनरली स्ट्रेट लाइन आती है, और जब भी कोई भूकंप आएगा तो ये देखिए ये भूकंप के एग्जाम्पल है, एकदम से आपको तरंगें रिकॉर्ड होंगी, फिर उसका धीरे धीरे तरंगों की तीव्रता कम होती जाती है और धीरे धीरे टेल एंडिंग करके वो भूकंप चला जाएगा। तो ये एक जो अगर हम बात करें तो ये एक छोटा भूकंप है जिसकी तीव्रता लगभग फोर के आसपास होगी। तो ये एक एक छोटा भूकंप है। अगर बड़ा भूकंप की बात करें तो वो उसकी एम्पलीट्यूड काफ़ी ज़्यादा होगा और वो काफ़ी देर तक रिकॉर्ड होगा, मीन्स घंटों तक उसकी वेवफॉर्म रिकॉर्ड होती रहेंगी। भूकंप का जो ओरिजिनल इक्विपमेंट है वो काफ़ी कॉस्टली होता है, उसकी कॉस्ट जो है लगभग लाखों रुपए में होती है। बट अभी हमारे पास सबके पास स्मार्टफोन्स हैं जिसकी कॉस्ट जो है फ्यू थाउजेंड्स ऑफ रुपीज़ ही है। अगर हम बात करें तो बहुत सारे निन्यानवे परसेंट लोगों को ये पता नहीं है कि जो भी स्मार्टफोन है उसके अंदर एक Earthquake का सेंसर लगा हुआ है। वो सेंसर की वहाँ पर जो यूज़ है वो डिफरेंट है, बट वो Earthquake तरंगों को भी रिकॉर्ड कर सकता है। तो अगर मैं बात आपको अपना स्मार्टफोन दिखाऊं तो अगर आप देखिए तो ये ये उसमें जो मैंने सेंसर्स को एक ऐप, ऐप आती है उस ऐप के ज़रिए मैंने ऑन किया हुआ और ये भूकंप की तरंगों, ये हमारे पर सारी तरंगों को जो भी डिस्टर्बेंस हो रही है उसको रिकॉर्ड कर रहा है। अगर भूकंप इस तरीके से आता है, समझो कोई ये ये रिकॉर्ड, अब अब आप देखिए कि इसमें लाइव रिकॉर्डिंग हो रहा है, वो पूरा पूरी तरंगों को रिकॉर्ड कर रहा है। तो कॉमन मैन के लिए ये ऐसा है कि उसके ऑलरेडी मोबाइल फ़ोन में आपका Earthquake सेंसर है, बट उसको यूज़ करने के लिए आप डिफरेंट ऐप्स डाउनलोड कर सकते हैं, तो आप लाइव जो होती वेवफॉर्म्स वो सब रिकॉर्ड कर सकते हैं।
ऐसा नहीं है कि सब कुछ बुरा ही हुआ है। भूकंप के कारण हमें अपनी नीतियों में भी बदलाव लाने पड़े और इसी बदलाव की प्रक्रिया में जन्म हुआ कई नई विधियों और संस्थानों का।
भूकंप आया Gujarat में उसमें एक स्पीडी इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़रूरी था। इसीलिए Gujarat जो टेस्टेड सिस्टम में था कि एक सोसाइटी बना के सोसाइटी का एडमिनिस्ट्रेशन करना है, उसको अच्छी तरह आगे चलाना का है, इसीलिए जीएसडीए में एक सोसाइटी रूप में जन्म लिया। उसका चेयरमैन जो थे उसमें मुख्यमंत्री श्री थे। मुख्यमंत्री श्री चेयरमैन होने के नाते तो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस बहुत इजी और स्पीडी रहा।
कुदरत की विराटता के सामने हम सब छोटे हैं। हमारा गणित शायद ही ऐसे भूकंपों की सही भविष्यवाणी कर पाए, लेकिन बेहतर होगा कि धरती की आवाज़ सुनी जाए, वरना बहुत बड़ा हादसा होते देर नहीं लगेगी। चाहे जो भी हो, ये घटना हमें बताती है कि जीवन कितना क्षणभंगुर है। ये घटना हमें बताती है कि पूरे ब्रह्मांड के सामने हम केवल एक बिंदु है। ये घटना हमें बताती है कि प्रकृति की महान शक्तियों के सामने मनुष्य को नतमस्तक होकर उसे अपना अहंकार छोड़ना ही पड़ेगा। जब तक प्रकृति से मनुष्य का लय मिलेगा तब तक ही संगीत निकलेगा। जब उसे लय नहीं मिलेगा तो केवल विलय, प्रलय और विनाश ही दिखेगा। ये भूकंप हमें सीख देती है और मनुष्य के सामने प्रश्न भी खड़ा करती है, लेकिन उसका उत्तर भी मनुष्य के भीतर से ही निकलेगा। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही रोचक विषयों के साथ फिर हम प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।